हालो फ्रेंड्स वागते हैं आपका माई चैनल पर आज हम आपके लिए लिखिया है बहुत ही जड़ा चटपटा सा कुरकुरा सा करासा नास्ता जितना जड़ा चटपटा है कुरकुरा है उसे जदा यह हेल्दी है क्योंकि यह बनने वाला है कम तेल में तो मानिंग में सब्सक्राइब करना जाथ ही नौट्पिकेशन बेल को आन करना ताकि जैसे वीडियो अप्लोड करूं आपको नौट्पिकेशन मिल पहें सबसे पहले और आप हमारी आसान रेस्टी का फाइदा उठापाई सबसे पहले चलिए बनाना सुरू करतें तो प्रें आगे गैस की मेडियम साइज की प्याद लिया है जिसको मैंने इस तरह से मुटा-mुटा कट कर लिया ये डाल देंगे आज है और इसनके डालेंगे सास त्याज कडी पत्ता जिसको ने मिखी नहीं भी बूलते हैं तो अगर आखे आपके पास मिखी नहीं या कडी पत्ता ना हो तो आप कर सकते हरावाला या पुदीना विदा सकते हैं तो यहां पे हम सारी तीजों को 10-15 से चटका लेंगे या अच्छा से पका लेंगे और यहां पे जब दिल्कुल अच्छा सा कलर आने लेगा बिल्कुल लाइट सा पिंग सा तब इसमें डालेंगे एक ग्रेंच जिली जोसको इ पुदीने को लिए आप इसमें लान होना चाहिए ना इसके बीज निकाले ना ही जोस निकाले कर लिया और इसको नमबा लंबा कट कर लिया है तो तामाटर डालेंगे नंबक हवारे घख जाएं मिलकि लूपी तक नमक अपने प्रावित कर देंगे और धीमियाज निर से ल तो फ्रैंट देखिए एक से दो मिनट के बाद इस तरह से टमाटर हमारे अच्छा से गर्ज दिखे हैं यह दिखिए सॉफ्ट हो गए बहुत ज़्यदा गलाना नहीं है अब इसके बाद हम इस पर डालेंगे तर्मरी पॉर्डर चॉप्राई चमज थोड़ा सब दाने के कास् पॉर्डर बॉल तक और सारे मसालों को अच्छ से दस से पंदा सेकंड भूनेंगे ताकि मसालों का कच्छा पर निकल जाए तो देखिए मसाले अच्छ से बून गए हैं अब इसके बाद हम इस पर डालेंगे तीन मीडियों साइज के आलू जिसको मैंने बॉयल करने के जितना भी मौशर वह खतम हो जाए तो यहां पर देखिए दस से पंदा सेकंड हाई फ्लेम पर अच्छ से बून लिया है मसाले भी अच्छ से बुन गए है और हमारा अलू भी जितना मौशर था वह बिल्कुल अच्छ से सोग गया है इसके आप इसके बाद इस पर हम डाले के बाद फैन के नीचे रख देना जब इसका सारा पानी कटम हो जाए तब करके डालना तो यहां पर मसाला व्यूगरम है और हरा दरिया सबसे लाश्ट में जाएगा और इसे ज़्यादा पकाने की जूरत नहीं दस से पंदा सेकंड पकाएंगे अब गैस के फ्लेम को बंद की चटपटे दार और मज़दार सी श्टपिंग रेडी हो चुकी है अब इसको हम साइड में रख देंगे और आगे काम करेंगे जैसे पैन गरम होगा इसमें एक चमच हम मोंपली डालेंगे और एक चमच हम इसमें डालेंगे चने की दाल जो हमने बिना भिगाये लिया है दाल को मैंने तीन से चार बार अच्छे से कपड़े से पोच लिया मोंफली को भी पोच लिया अब दोनों चीजों को धीमी धीमी आज पर दस से पंदा सेकंड तक अच्छे से बोनेंगे ताकि इसमें बिल्कुल हलकी हलकी सी चिट्टी आ जाए काला नहीं करना है इसलिए इसलिए बिल्कुल लो रखना है और कंट्री ने चलाते विल से भोलेना है यहां पर हमने एक इंच का द्रक लिया है जिसको अच्छे से वास करने के बाद छी लिया है और इसका चिलका निकालने के बाद ही आड़ करना इसके अंदर अब इसके अंदर हम डालेंगे पांच चीजों को वापस से 10-15 सेकंड भूनेंगे लो फ्लेम पर जलाना बिल्कुल भी नहीं आप इसके बाद लाश्ट में इसमें आड़ करेंगे हाफ टीस्पून तक जीरा जीरा आपको लाश्ट में इसलिए आड़ करना है क्योंकि जीरा बहुत ही जल्दी भून जाता है अग सबसे छोटा ना मिक्सी का जाल लिया उसके अंदर में इसको टास्ट करेंगे और आप इसमें क्यायाइट करेंगे आपको बताते हैं चाठ मसाला आपके पास चाठ मसाला नहों तो आप नेमू का रस्पी दाल सकते और इसके बाद चौथाई-चमश पर नमक आपने साबुत वाला तो पहले जीरा हमने डाला था वह भून की डाला है इस बार हम कच्छा जीरा डालेंगे दोनों के कॉंबनेशन से एक बिल्कुल अच्छा सा फ्लेवर निकल कराता है आप जरूर डालना और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा हराधनिया जिसको हम डंठल के साथ डंठल को नहीं निकालना है इसे बहुत यह अच्छा टेस आता है अब इसमें हम डालेंगे चोथाई चमच सुगर जिसको चीनी बोलते हैं सकर भी बोलते हैं अगर इसका कोई नया नाम हो तो कमेंट बाप से जिरूर बिताना और अब इसके अंदर हम डालेंगे चार चमच सब पेश्ट बनाएंगे चलिए पेश्ट बना के लिए कि आते हैं फिर आपको दिखाते हैं तो यहां पर देखिए विल्कुर अच्छा से पीस लिया है यह देखिए इस तरीके से आपको भी से पीस लेना है ज्यादा रही या चार्च इस्तमाल नहीं करने सिर्फ तीन से चमच काफी है जितने से पिस जाए अब इसको हम टास्वर कर लेंगे आप चाहे तो इसे ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं लेकिन मैं इसके पर लगाओंगी तड़का जिससे जो चटनी का टेस्ट हो भी बहुत हो जाएगा लोग भी बहुत प्यारा हो जाएगा और चटनी को हम इसके अंदर डालेंगे सरसो चोथाई चमबल तक जारा नहीं डालना है यह देखिए और इसमें हम थोड़ा साहरा दनिया जो इस तरीके तरने कट कर लिए यह दाल देंगे और थोड़ी से हम चुटकी बर हेंग डाल देंगे और दोनों चीजों को हम अच्छे से चटका अब जाता है तो इस तर्का चलता है कि आपको जरूर बनाना इस नास्ते के साथ आपको मज़ा आजाएगा खाके तो चाटनी को साइड में रख देते और दूसरा काम सुरू करते हैं आप देखिए मैंने एक कटोरी लिया है गेहूं का आटा यह वही आटा है जिससे हम लोग रोटी बनाते हैं चपाती बनाते हैं यहाँ पर मैंने इसको अच्छे से चान के लिए वेट नहीं हमारा 250 ग्राम है नाप में हमारा एक कटोरी है और इसमें हम डालेंगे चोथाई चमच अजवाइन जिसको हम इस तरीके से म कि नासके को कुरकुरा अच्रे करें लिए हमने एक कट रेश्पि भल लिए हैं अब इसको हलका से गरम कर लेंगे चांड रेख़ला शूजी करने के देसे को मारी करके जाल सकते हैं सारी चीज़ों को अच्हा से मिलालेंगे तो चाल काट्र डाल सीगेज तेया बिल्कुर बानने के बालने के बालत से सहरा बढम है इस तरीके से तो समझ जो आपका जो तो यह वि लेंगे रूम टंपरेचर का पानी ना ठंधा ना गरम और यहां पर हम इसका मीडियम डो लगाएंगे ना बहुत ज़रा टाइटा लगाना है ना बहुत ज़रा सौर्फ तो थोड़ा पाई डाल के इसका आठा लगाएंगे तो यहां पर देखिए अच्छे से मसलते हैं मैंने इसका आठा लगा लिया इतना अठा लगाने मुझे एक लास फानी में सिर्फ आदा गलास पानी इस्तामाल है अब इस आठे को में नौर्वर आठे की तरह गुंदा नहीं हम इसको पांच मिनट का रेस्ट देंगे ताकि आठा अमारा फूल जाए और पांच मिनट के बाद की तरफ करेंगे और पीछे लेकर आएंगे ऐसा हम तीन से चार बार करेंगे ऐसा करने से हमरा जो है इसमें जो भी एयर है वो निकल जाएगे और हमारे नास्ता काफी जादा कुर्कुरा कृस्टी लंबा समय तक बना रहेगा यह देखिए अब इस तरीके से हम इसकी छोट तरीके से हतेलियों पे 10-15 सिकंड मस लेंगे और फिर इस तरह से फ्लैट करते हुए थोड़ा सा इसके उपर अडालेंगे सुखा आटा जो मैं चावल का इस्तमाल करें इस जबानास्ता काफी जादा कुलकुरा बनेगा अगर आकर चावल काटा ना हो तो आप मेहदा भी ल देल लिया है और आप हम क्या करेंगे यह देखिए स्टफिंग जो थी हमारी बिल्कुर अच्छा से ठंडी हो गई ठंडा होने के बाद ही इस्तमाल करेंगे और आप जितना चाहें इसके अंदर फिल कर सकते हैं तो यहां पे देखिए मैं दो चमश तक भर के फिल करूंगी जिससे हमें खाने ही मता आएगा और इसको हमें बीच में बिल्कुर अच्छा से इस तरीके से अजस्ट करना है यहां पे हम पादी लेंगे और इसके हम चारों तरफ पानी अपलाई करेंगे यह प्रोसेस आपको जरूर करना है यहां पे मैं फिंगर की साइता से अपलाई क कर सकते हैं अब यहां पर हम इस तरीके से चुनल बनाते हुए इसको अच्छे से लॉक करेंगे यह देखिए और यह जो एश्ट्रा अटा बचेगा इसको हम निकाल लेंगे तो जब आप पानी लगा देंगे तो इस बिल्कुल अच्छे से सील हो जाएगा यह देखिए और इस तरीके से हम इसको बीच में बिल्कुल अज़स्ट करते हुए चारों तरफ से इस तरह से मारेंगे ताकि जो इस टफिंग है बिल्कुल बराबर हो जाए हर तरफ ऐसा नो कहीं ज़्यादा रहें और कहीं कम रहें इस तरीके से रैडियो गया तो चलिए बाकी भी जो चाहिए कर सकते मैं इसे कम तेले बनाओं की तो चलिए बनाते हैं चलते हैं गयास की तरफ तो फ्रेंड आगे गयास की तरफ यहां पर देखिए मैंने एक पैली आप चाहे तो तावा भी ले सकते या फिर जो भी बरतन चाहे ले सकते थोड़ा सा भारी और फैला हुआ जब देखिए हमने तेल को हलका सा गरम कर लिया है सुर्फ आधा चमज तेल है जब तेल अच्छे से गरम जाएगा इसमें हम डालने के थोड़ा सा सर्सों और थोड़ा सा मिसे कसूरी मेथी दा देंगे जिसे बहुत यह चा लुक आएगा हमारे नास्ते को अब इस तरीके स हम इस तरह से हलका सा इसको उपर टच करते वे यानि घुमाते वे लगा देंगे अपने नास्ते को यह देखिए इस तरह से तो यहां पर देखिए मैंने दो ही लगाया है बाकी मैं बादने लगाऊंगी अगर आपका पैन बढ़ा है तो आप चाल से पांच एक साल बना सकत करते हैं अब इसको धिमी धिमियाज पर 2 मिम तक पकने देंगे दो मिड़ा के बार करेंगे उससे पहले आपको इसे टज नहीं करना है तो फ्रैंट को चुका है मीडियम फ्लेम पर पकते वे इसको टर्ण कर देते हैं यह देखिए इस तरह के से मैंने टर्ण कर लिया है जा तो चलिए दो मिनट के बाद इसे चेक करेंगे तो फ्रैंट दो मिनट हो चुका है चलिए दूसरे साइड से भी देख लेते हैं यह देखिए कितना प्यारा सा कलर आ चुका है और दोनों साइड से बिल्कुँ अच्छा से डन हो गया इसको निकाल लेंगे यह देखिए कितना बड़ी हासा कलर आ चुका है अब हम दुबारा बनाने के लिए तेल को फिर से गरम करेंगे जैसे हमारा तेल गरम हो जाएगा हम अपना बाकी बचा भी इसी तरीके से बनाएंगे जैसे हमने पहले बनाया था तो चलिए फटा-फट बना लेते फिर आपसे आगी तो फ्रेइन बनका रेडी हो चुका है हमारा चटपटा सा कुर्कुरा सा करा सथा ना सथा देख रहें इसका फाइनिजर कितना जड़ा खुस्टिन लग रहा है जितना जड़ा देखने में खुश्टिन लग खाने में सज़गाए तो ज़्यादा क्रिस्पी बना कितनी ज़्यादा बराबर फिल है यह देखिए और इस वारी चटनी के साथ जब आप इसे खाएंगे तो आपको मज़ा जाएगा कैसी लगी आपको हमारी रेस्पी कमेंट बॉक्स जरूर बताना रेस्पी में कुछ भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना सेयर कर अगर आप हमाई चल पर पहली बार आए तो जरूर सब्सक्राइब करना काफी रजल है और फैमली और फ्रेंट के साथ इस रेस्पी को दिल खोल के सेयर करना अगर आप चटनी नहीं में रहाना चाहते तो आप इसे केच्छप के साथ खा सकते या फिस चाई के साथ या फिस मोजड़ी चटनी के साथ किसी के साथ दिखाएंगे तो काफी ज़्यादा आपको मज़ाएगा बहुत ही ज़्यादा मज़दार यह रेस्पी है जितनी ज़्यादा बनाने में आसाने खाने में सब्सक्राइब कर सकते हैं तो मुझसे तो वेट नहीं हो रहा है मैं जा रही सब्सक्राइब ने आप भी बनाइए अपनी फैमिली वालों को खिलाएगे और रेस्पी में आपको क्या सबसे जड़ा अच्छा लगा कर्मेंड बॉक्स में लिखना मत बूलना तो फ्रैंट चलिए मिलते हैं बहुत ही जल्दी नहीं रेस्पी के साथ तक इस मद्यदार सी रेस्पी को इंज्वाइब कीजिए फैमिली और फ्रैंट के साथ दिल खोल के बहुत ही कम तेल किया आप इसे बच्छों के टिफिन बॉक्स में प्रती के लेंज बॉक्स में भी दे सकते हैं लब यू आल बाया टेक केर